अस्लामेकूम, मैं हूँ हुमेरावान और मैं आपको यह बताना चाहती हूँ के कैंसर कैंसर एक ऐसी बिमारी है जो हमें अर्ली स्टेट में नहीं बता चलती है और जब तक हमें रिम होता है कि हम कैंसर के मरीज हैं, वक्त हाथ से निकल चुटा हूँ बिला शुबा वो कागले सताईश है क्यूंकि वो पाकिस्तान से बाहर से source of fruit मंबा के खुद अपने कोशिशों से पूरे पाकिस्तान से cancer की हर stage के patients ढूल के उन्हें ये fruit खुद पहुंचाते हैं इसके जो पत्टे हैं ये भी इसकी भी green tea पी जाती है ये भी पहुंचाते हैं और सिर्फ पहुंचाते नहीं है बलके cancer से बचाओ के तरीके source of fruit को इस्तमाल करने का तरीका इस green tea को पीने का तरीका इसकी quantity वो सब awareness देते हैं रिहान साब तो पाकिस्तान में source of fruit जो के Mr. source of के नाम से मशूर है मेरा ख्याल है कि इससे जादा बेहतर काम कोई नहीं कर सकता जो रिहान साब करें मैं उनकी तहें दिल से शुकर गुजार हूँ क्यूँ? इसलिए कि मैं भी आज ये source of fruit जो मेरे सामने रखा है या जो ये इसके leaf मेरे पास है मैं भी Facebook और different social media पे इनका ये page देख के मैंने like किये और इनसे awareness ली कि ये क्या है और कुछ मेरे friends कुछ जानने वाले जिनको cancer था, cancer है जो भी stages थी मैंने इनसे ये food मनवा के उन लोगों को provide किया उनको ये leaf इसके provide किये उन लोगों ने ये food जो juice इसका पिया जाता है तो काफी सारी लोगों से मुझे पता चला कि ये food पीने से जो cancer के patients है उनको काफी belief मिला है उनके energy आई है और कुछ लोगों ने तो मुझे ये भी बताया कि ये उनकों ने continue जब पिया है तो उनकी body जो हम थकी थकी रहती थी और उनके अंदर एक बेजारी थी जिन्दगी से बेजारी उसमें उनकी जो है वो एक लाइबली हो गए है और अब उनका दिल चाहता है कि हो बुर के काम करें फैमिली में आए जाएं तो ये एक positive चीज थी तो और आए हमने जब source of fruit पहुचाया किसी को सिर्प source of fruit पहुचाया नहीं हमने ये किसी को पहुचा देना जो है वो एक नहीं है खिदमत बलकर ऐसा खिदमत यह कि ये पहुचाते हुए हम इसका बिल्कुल सही तरीका बताएं कि ये हमने किस तरह स्कमाल करना है तो ये रिहान साब जो पुरे पाकिसान में काम कर है अब मैं बताने चाहूंगी कैं personalities जो मर्ड है वो एक मर्ड से जाहिए है अल़्ह ना करे कुसी को भी हो सकता है कहीं भी पाकिसान में दुनिया में लेकिन हम हम इससे बच तो सकते हैं तो अगर हम इससे बच सकते हैं तो हमें वो तरीके जो हैं भूनने चाहिए और हमें वो तरीके इस्तमाल करने चाहिए अपनी डेली लाइफ में कि जिससे हम इस बिमारी से बच सकें दूसरों को बता सकें कि तुम इस बिमारी से बच सकते हो अगर हम लेकिन हम उस बिमारी से बचने के लिए हम आज से अपनी जिंदगी में अगर नेचल डाइट शुरू करेंगे तो हम बच सकते हैं यह तो अल्ला ताला के हाथ में है कि मैं कैंसर से मरूं या कोई और करते हैं लेकिन हमारी कोशिश तो होनी चाहिए है फ्रेश मिल्क उबाल के यूज करें और इसके साथ साथ आप लोग जो भी अगर ये कर सकता हो तो वीड ग्रास अपने घर में ग्रो करें और उसका जूस पी जाहे वो पांच ग्राम जूस हो लेकि वो आप पी तो जब हम अपने सिस्टम को सही करेंगे तो हम विमारी से भी बचेंगे जरूरी नहीं है कि सिर्फ कैंसर की विमारी हम और भी बहुत सारी विमारी से भी बचेंगे तो मैं आप सब से गुजारिश करती हूँ कि अपना अपने खांदान का सब की सहता क्या रखे और अपनी दौाओं में शामल रखे रहां साथ